Hello Learners, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are doing great. आज हम लोग पीसीएस एग्जाम के लिए, पीसीएस 2024 के लिए उनके PYQs को डिस्कस करेंगे, जिसमें आज हम लोग 2022 के सभी PYQ को डिस्कस करेंगे। इसके पहले भी हम लोगों ने 2023 के सभी महत्वपूर्ण PYQ को डिस्कस किया है, आप लोग चाहें तो जाके देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करनी है, प्रमुख समिति है तथा उनसे जुड़ा वर्ष है। तो सबसे पहले बात करेंगे बलवंत राय मेहता कमेटी, इसका गठन कब किया गया था? तो इसका गठन किया गया था 1957 में, पंचायतों की त्रिस्तरीय सुझाव दिया था इनके द्वारा। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए। अशोक मेहता समिति का गठन किया गया था 1977 में, एल एम सिंघवी समिति का गठन किया गया था 1986 में तथा पी के थुंगन समिति का गठन किया गया था 1988 में। तो ये सभी सुमेलित हैं, इसलिए इसमें हो जाएगा 1, 2, 3 एंड 4। नेक्स्ट हम बात करेंगे D D T, dichloro diphenyl trichloro ethane, ये क्या है? यह एक अजैव अपघटनीय प्रदूषक है। यह एक ऐसा प्रदूषक है जो अपघटित नहीं होता है और इस प्रदूषकों की श्रेणी में पारा भी आता है, सीसा भी आता है। साथ ही मैंने एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी की यूपीपीएससी द्वारा कराए गए जितने भी आज तक के किसी भी एग्जाम में आए हैं उन सभी क्वेश्चन को डिस्कस किया है, उनकी एक प्लेलिस्ट भी है, उनको आप लोग चाहें तो जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन से दो सही सुमेलित हैं, प्रमुख जनजातियां हैं और उनसे जुड़े राज्य हैं। तो यदि बात करें केरिया जनजाति, तो ये कहाँ पाई जाती है? आंध्र प्रदेश में, बिल्कुल करेक्ट है। कुकी जनजाति का संबंध उत्तर प्रदेश से है, ये गलत है, कुकी का संबंध उत्तर प्रदेश से नहीं है तथा यांदी इसका संबंध राजस्थान से भी नहीं है, लेकिन पालियान, पालियान का संबंध है तमिलनाडु से। तो इसका हो जाएगा one and four, one and four, that means option B is the right option. इसके साथ ही मैंने जनजातियों के से रिलेटेड एक सेपरेट वीडियो करा रखा है, यदि आप लोग चाहें तो जाके देख सकते हैं, जिसमें भारत की सभी जनजातियां हैं। तो यदि बात करें खेरिया, जिसे केरिया भी कहा जाता है, कहाँ पाई जाती है? मेनली उड़ीसा, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड, एमपी, महाराष्ट्र तथा पश्चिम बंगाल में। और यदि बात करें कुकी की, तो इसका संबंध है मेनली मणिपुर, असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड से तथा यांदी का संबंध है कहाँ से? आंध्र प्रदेश तथा तेलंगाना से और पालियान इसका संबंध है तमिलनाडु से। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा बायोमास ऊर्जा का स्रोत नहीं है? तो इसमें लकड़ी भी ऊर्जा का स्रोत है, गोबर भी है, लेकिन कोयला भी है। लेकिन साथ ही यदि बात करें हम परमाणु एनर्जी की, मतलब कि न्यूक्लियर एनर्जी की, तो यह बायोमास ऊर्जा का स्रोत नहीं है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी। यदि हम बात करें बायोमास की, तो जो ईंधन जंतु उत्पाद से या फिर पादप उत्पाद से प्राप्त होते हैं उन्हें ही हम बायोमास कहते हैं। और बायोमास जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में अपघटित होता है तब इसे ही बायोगैस निकलती है। और बायोगैस में मीथेन की मात्रा कितनी होती है, तो ये हो सकती है लगभग 75 के परसेंट। नेक्स्ट हम बात करेंगे निम्नलिखित में से किसने चिंतामणि भट्ट द्वारा रचित संस्कृत ग्रंथ शुक सप्त सप्तति का फारसी में अनुवाद कर उसका नाम तूती नामा रखा था, तो ये रखा गया था ख्वाजा जियाउद्दीन नक्शबी के द्वारा। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी। और ये क्वेश्चन मेडिवल हिस्ट्री से था।
नेक्स्ट हम बात करेंगे भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का ऑडिट रिपोर्ट का परीक्षण करती है, तो किसका करती है? तो ये करती है लोक लेखा समिति का, मतलब ये बात कर रहा है कैग की। कैग किस आर्टिकल में है? तो ये है अंडर आर्टिकल 148। और यदि हम बात करें लोकल लोक लेखा समिति की, तो इसमें टोटल 22 मेंबर होते हैं, जिसमें से 15 मेंबर लोकसभा से आते हैं और 17 मेंबर राज्यसभा से आते हैं। ये याद रखिएगा, पूछा भी गया है। साथ ही लोक लेखा समिति के जो अध्यक्ष होते हैं, इसकी नियुक्ति लोकसभा के सदस्यों में से ही की जाती है तथा परंपरागत रूप से समिति का जो अध्यक्ष होता है ये विपक्षी दल से ही चुना जाता है। भारत के किस राज्य ने स्वच्छ जल एवं जल सुरक्षा के लिए देश का प्रथम digital water data bank aquarium का अप्रैल 2022 में शुभारंभ किया गया था? तो ये किया गया था कर्नाटक में, तो ये करंट रिलेटेड था। नेक्स्ट यदि बात करें तो नेक्स्ट भी करंट बेस्ड था कि अप्रैल 2022 में इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड प्रतियोगिता 2020 के संदर्भ में हमें सही बताना था, तो ये भी महत्वपूर्ण हो जाता है 2024 से रिलेटेड। तो संस्कृति की श्रेणी में दिया गया था इंदौर को, शासन की श्रेणी में दिया गया था वडोदरा को, और सामाजिक पहलू पहलू की श्रेणी में दिया गया था तिरुपति, और नगरीय पर्यावरण के क्षेत्र में दिया गया था भोपाल को। नेक्स्ट है भारत में कृषि क्षेत्र में छूटों यानी कि बात कर रहा है फार्म सब्सिडी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कहता है कि भारत में इनपुट सब्सिडी जैसे उर्वरकों पर दी जाने वाली अप्रत्यक्ष फार्म सब्सिडी के अंतर्गत आती है, तो बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा कहता है कि किसानों को बिजली व सिंचाई पर दी जाने वाली कटौतियां ये प्रत्यक्ष फार्म सब्सिडी के अंतर्गत आती हैं, ये गलत है। नेक्स्ट है तीसरा कहता है कि डब्ल्यू टी ओ विश्व व्यापार संगठन के कृषि संबंधी प्रावधान प्रत्यक्ष फार्म सब्सिडी की अनुमति देते हैं परंतु अप्रत्यक्ष सब्सिडी पर रोक लगाते हैं, तो इसका तीसरा भी गलत है। और चौथा कहता है कि भारत सरकार भारत में सरकारों के द्वारा दी जाने वाली सब्सिडियां अप्रत्यक्ष श्रेणी में आती है, तो इसका चौथा भी गलत है। इसका केवल एक सही है, ओनली वन। भारत में कृषि क्षेत्र के विकास एवं प्रोत्साहन के लिए कृषि क्षेत्र में छूट मतलब कि फार्म सब्सिडी प्रदान की जाती है और ये दो प्रकार की होती है, प्रत्यक्ष फार्म सब्सिडी तथा अप्रत्यक्ष फार्म सब्सिडी। अप्रत्यक्ष के अंतर्गत कौन आता है? इसके अंतर्गत आती है सिंचाई, बिजली, खाद, ऋण और न्यूनतम समर्थन मूल्य पर दी जाने वाली सब्सिडी, ये सब आती हैं अप्रत्यक्ष के अंतर्गत। और यदि हम बात करें प्रत्यक्ष फार्म सब्सिडी तो इसके अंतर्गत ऐसी सब्सिडी आती है जो सीधे किसानों को नकद सहायता के रूप में प्रदान की जाती है, जैसे कि एलपीजी सिलेंडर पर दी जाने वाली सब्सिडी, ये सभी आती हैं प्रत्यक्ष के अंतर्गत। और यदि बात करें डब्ल्यूटीओ की तो डब्ल्यूटीओ के कृषि संबंधी ग्रीन बॉक्स प्रावधान फार्म सब्सिडी की सीमित मात्रा अनुमति देते हैं, लेकिन ऐसी किसी प्रत्यक्ष सब्सिडी पर रोक लगाते हैं। तो यहाँ पर रोक लगाते हैं प्रत्यक्ष सब्सिडी पर, जो कि व्यापार को प्रभावित करने वाली है और यह सरकार द्वारा ही प्रदान की गई हो तथा इसमें कीमत समर्थन शामिल ना हो। ये और डब्ल्यूटीओ के कृषि संबंधी घरेलू समर्थन प्रावधान के अंतर्गत तीन बॉक्स के रंग को कौन-कौन से, नीला, हरा और एम्बर के आधार पर सब्सिडी प्रदान की जाती है। विकासशील जो देश हैं उनके लिए एस एंड डी बॉक्स मतलब कि डेवलपमेंट बॉक्स के तहत छूट प्राप्त है, ये भी याद रखेंगे।
नेक्स्ट, भारत सरकार द्वारा पर्यावरण के परिरक्षण मतलब कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम का पारित किया गया था, तो ये किया गया था 1986 में। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी करंट बेस्ड था, पूछा गया था कि तंजानिया की पहली महिला प्रेसिडेंट कौन बनी है, तो ये बनी है सामिया सुलूहू हसन। तो हम लोग देख सकते हैं वर्ल्ड की हो या फिर इंडिया की हो, कोई भी फर्स्ट फीमेल हो, ये तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। नेक्स्ट है, हमारे द्वारा उपयोग किए जाने वाले ऊर्जा के अधिकांश स्रोत संग्रहित और सौर ऊर्जा का प्रतिनिधित्व करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अंततः सूर्य की ऊर्जा से उत्पन्न नहीं होता है? क्या पूछा है? उत्पन्न नहीं होता है। तो इसमें हो जाएगा न्यूक्लियर एनर्जी, मतलब कि नाभिकीय ऊर्जा। तो संग्रहित ऊर्जा की बात करें तो इसके स्रोत में नाभिकीय ऊर्जा शामिल नहीं होती है। और यदि बात करें हम नाभिकीय ऊर्जा, तो ये प्राप्त कैसे की जाती है, तो परमाणु के नाभिकीय विखंडन या संलयन के द्वारा प्राप्त की जाती है और इसमें सूर्य की ऊर्जा की भूमिका नहीं होती है। नेक्स्ट है, ओजोन दिवस की स्थिति को मनाया जाता है, ये मनाया जाता है सिक्सटीन ऑफ सितंबर को। इससे रिलेटेड कूट में आरओ में क्वेश्चन दिया था। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है और ये पॉलिटी से रिलेटेड क्वेश्चन था, अनुसूचियां हैं और उनसे संबंधित विषय हैं। तो यदि बात करें तीसरी अनुसूची में, तीसरी अनुसूची में क्या है, इसमें है शपथ या प्रतिज्ञान के प्रारूप है। चौथी अनुसूची में क्या है, तो इसमें है राज्य विधान परिषदों में स्थानों का आवंटन है। सातवीं अनुसूची में क्या है, तो इसमें है संसद और राज्य विधानमंडल द्वारा बनाई जाने वाली विधियों की विशेष सूची। और यदि बात करें आठवीं अनुसूची की, तो इसका संबंध है भाषाओं से। नेक्स्ट है, कथन दिया है कि सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट भारत के स्थानीय शासन के इतिहास में एक आधार स्तंभ के रूप में माना जाता है, बिल्कुल करेक्ट है। सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट ने पंचायतों को अति अपेक्षित संवैधानिक दर्जा प्रदान किया था, तो इसका कारण भी सही है और कारण कथन की व्याख्या भी कर रहा है, तो इसके लिए इसका हो जाएगा ऑप्शन ए। और भारत में और भारत के संविधान में ग्राम पंचायतों का उल्लेख किस आर्टिकल में है, ये है आर्टिकल 40 किसमें, तो ये है राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में। सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा 1992 में संविधान के भाग 9 में पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था। और यदि बात करें हम नगर पालिका की, तो उसका संबंध है सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट से और वो है भाग 9 का। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। एम एस स्वामीनाथन, इनका संबंध है, ये हरित क्रांति के जनक कहे जाते हैं भारत में और विश्व में हरित क्रांति के जनक कौन है, नॉर्मन बोरलाग। एल के झा का संबंध किससे है, आर्थिक प्रशासनिक सुधार से। और वर्गीज कुरियन, वर्गीज कुरियन का संबंध है दुग्ध उत्पादन से तथा मोरारजी देसाई का संबंध है बैंकों पर सामाजिक नियंत्रण से। नेक्स्ट है, एंशिएंट हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में बताना। चंद्रगुप्त द्वितीय के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला कहता है कि शक विजय के संदर्भ में सबसे सबल प्रमाण इस नरेश की रजत मुद्राएं हैं, बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा कहता है कि इन मुद्राओं की तौल लगभग 33 ग्रेन हुआ करती थी, इसका पहला और दूसरा दोनों सही है। नेक्स्ट है, ऊष्मा गतिकी मतलब कि थर्मोडायनेमिकली रूप से कार्बन का सबसे स्थिर रूप कौन सा है, तो हो जाएगा ग्रेफाइट। इसे काला सीसा भी कहा जाता है और यह ऊष्मा तथा विद्युत का सुचालक होता है और हीरा, फुलरीन तथा कोयला ये कार्बन के अपर रूप हैं। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। भारत के प्रमुख जलप्रपात है और उनकी स्थिति है, तो दूध सागर जलप्रपात कहाँ पे है, ये है गोवा में।
तो दूध सागर जलप्रपात कहाँ पे है? गोवा में है। बरकाना कहाँ पे है? ये है उड़ीसा में। खंदाधार, खंदाधार कहाँ पे है? ये है कर्नाटक में तथा पलानी ये है हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है टी माल्थस ने द माल्थुसियन थ्योरी नामक प्रसिद्ध सिद्धांत को प्रतिपादित किया है जो किससे संबंधित है? तो इसका संबंध है पॉपुलेशन से। नेक्स्ट है यूनाइटेड किंगडम का पार्टी गेट स्कैंडल क्या है? तो यह ब्रिटिश प्रधानमंत्री कार्यालय द्वारा कोविड नाइन्टीन मानदंडों के उल्लंघन से संबंधित है। नेक्स्ट हम बात करेंगे बैसिलस हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा कारक है, तो ये छोटे बच्चों में मेनिनजाइटिस यानी कि मस्तिष्क ज्वर के एक स्वरूप का कारक है, साथ ही निमोनिया का भी। तो इसके बी एंड सी दोनों करेक्ट होंगे। यदि बात करें बैसिलस हीमोफिलस एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है जो कि यह जीवाणु छोटे बच्चों में मेनिनजाइटिस मतलब कि मस्तिष्क ज्वर और निमोनिया का कारक हो सकता है। और यदि बात करें हम इन्फ्लुएंजा की तो यह एक विषाणु जनित संक्रामक रोग है जिससे नाक, गला तथा फेफड़े में संक्रमण हो जाता है। और नवजात में काली खांसी का बड़ा कारक क्या है? यह है बार्टेटेला पर्टुसिस जीवाणु। लेकिन ये भी याद रखेंगे कि इसमें आयोग के द्वारा माना गया था आंसर डी। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी हरित गृह गैस नहीं है? नहीं बताना है, मतलब कि कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो इसमें हो जाएगा आर्गन। तो आर्गन ग्रीन हाउस गैस नहीं है। बाकी बात करें ग्रीन हाउस गैसों की तो इसमें आता है कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प, chlorofluorocarbon, methane, ozone, nitrous oxide. Next बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन सा प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के अंतर्गत लक्षित समूह है? तो ये हो जाएंगे स्ट्रीट वेंडर्स मतलब कि फुटपाथ विक्रेता। साथ ही याद रखिएगा कि पीएम स्वनिधि मतलब कि पीएम स्वनिधि योजना को 2022 से पहले आगे बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? दिसंबर 2024 तक, इसलिए ये महत्वपूर्ण हो जाता है। नेक्स्ट है दक्षिण पूर्व एशिया में स्थित बोर्नियो द्वीप के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? यह तीन देशों में विभाजित है और इसकी उत्पत्ति ज्वालामुखी निक्षेप के द्वारा हुई है, तो इसका दोनों सही है। तो बोर्नियो की बात करें तो विश्व का तीसरा सबसे बड़ा द्वीप है। यह तीन देश कौन कौन से? इंडोनेशिया, मलेशिया और ब्रुनेई में विभाजित हैं। नेक्स्ट है सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना। प्रमुख ऑफिसर है और उनके कार्य हैं। तो यदि बात करें तलार, तलार का कार्य क्या होता था? तो यह रात्रि सुरक्षा कर्मियों का अधिकारी होता था। पट्टकोल की बात करें तो यह ग्रामीण कर वसूलने वाले अधिकारी होते थे और सहसाधिपति या चोरी डकैती के मुकदमों का अधिकारी होता था। और यदि बात करें बलाधिप की तो ये चुंगी का अधिकारी होता था। नेक्स्ट है भारत में किस धार्मिक समूह का सर्वाधिक भाग नगरी है? तो ये है जैन का, और ये जनगणना से रिलेटेड क्वेश्चन था। नेक्स्ट है सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। तो विधानसभा के नवनिर्वाचित अध्यक्ष और उनके रिलेटेड राज्य पूछा था और ये भी करंट बेस्ड था। तो इसका मतलब है कि 2023 में रिसेंट में जहां जहां भी चुनाव हुए हैं तो वहां के नवनिर्वाचित अध्यक्ष महत्वपूर्ण हो जाते हैं।
नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित नगरों पर विचार कीजिए तथा जनसंख्या के आधार पर उन्हें अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है, मतलब ज़्यादा से कम की ओर। तो सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? ये है कानपुर में, जनसंख्या की बात कर रहा है। फिर उसके बाद आएगा लखनऊ, एंड then आएगा गाजियाबाद और सबसे लास्ट में आएगा क्या? आगरा। तो इसका हो जाएगा 2413। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित है? तो यहाँ पे सनातन धर्म रक्षणी सभा का संबंध कलकत्ता से था, बाकी सभी गलत हैं, ऑप्शन सी इसका सही है। यदि बाकियों की बात करें तो भारत धर्म महामंडल का संबंध हरिद्वार से, देव समाज का गठन किया गया था लाहौर में, सनातन धर्म रक्षणी सभा कलकत्ता में तथा राधा स्वामी सत्संग इनका गठन किया गया था आगरा में। निम्नलिखित समाज शास्त्रियों में से किसने ग्राम्य नगरीकरण री अर्बनाइजेशन के विचार को विस्तार से बताया था? तो ये बताया गया था जी एस घुर्वे के द्वारा। नेक्स्ट है, भारत में सौर ऊर्जा द्वारा संचालित पहला हवाई अड्डा कौन सा था? तो ये था कोचीन। कहाँ पे है? केरल में है। तो 18 अगस्त 2015 को केरल के तत्कालीन मुख्यमंत्री ओमन चंडी ने कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को 12 मेगावाट सोलर प्लांट का उद्घाटन किया था। और ये जो कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है ये भारत का ही नहीं पूरे विश्व का ही प्रथम सौर ऊर्जा संचालित हवाई अड्डा है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी वाटरशेड विकास परियोजना भारत की केंद्र सरकार द्वारा प्रायोजित है जिसका उद्देश्य ग्रामीण आबादी को पानी के संरक्षण के लिए सक्षम बनाना है? तो हो जाएगी हरियाली योजना। शुरुआत कब होती है? 2003 में शुरुआत होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं बताना है? ईश्वर वर्मन, ईश्वर वर्मन इनका उल्लेख जौनपुर प्रस्तर अभिलेख से मिलता है, इनकी जानकारी जौनपुर प्रस्तर अभिलेख से मिलती है, करेक्ट है। सर्वमर, सर्ववर्मन इसका संबंध गया से नहीं, ये है असीरगढ़ ताम्र पत्र से, तो इसका ऑप्शन बी ही सुमेलित नहीं है। यदि बात की बाकियों की बात करें तो जीवित गुप्ता द्वितीय ये दैव बरडार्क अभिलेख से संबंधित हैं। ईशान वर्मन इनका हरहा पाषाण अभिलेख से जानकारी मिलती है। और यदि बात करें हम गया ताम्रपत्र की तो इसका संबंध जो गुप्त साम्राज्य था, गुप्त साम्राज्य के संतगुप्त समुद्रगुप्त से संबंधित है। किससे? समुद्रगुप्त से संबंध है इसका। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। यदि बात करें गोल्डन क्रांति की तो इसका संबंध है हॉर्टिकल्चर एंड हनी से, मतलब कि बागवानी और शहद से। ग्रे क्रांति की बात करें तो इसका संबंध है किससे? उर्वरक से। पीली क्रांति संबंधित है तिलहन से तथा काली या ब्लैक क्रांति इसका संबंध है किससे? पेट्रोलियम से। और इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन था, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं था, लेकिन उसमें पूछा गया था ना उर्वरक क्रांति का संबंध किससे? पीली क्रांति से, जो कि गलत है। तो क्वेश्चन रिपीट होते हैं लेकिन एज it is नहीं, वहाँ पे थोड़ा चेंजेस करके। यदि हम क्रांति की बात करें तो गोल्डन क्रांति का संबंध है बागवानी और शहद से, ग्रे क्रांति उर्वरक से संबंधित है, पीली क्रांति तिलहन से संबंधित है, काली क्रांति का संबंध है पेट्रोलियम उत्पादन से तथा नीली क्रांति मछली उत्पादन से संबंधित है और भूरी क्रांति इसका संबंध है चमड़ा, कोको या गैर पारंपरिक।
और यदि बात करें गुलाबी क्रांति की तो इसका संबंध है प्याज उत्पादन या झींगा उत्पादन से। सिल्वर क्रांति, इसका संबंध है कपास से। लाल क्रांति मांस या टमाटर उत्पादन से और श्वेत क्रांति का संबंध है दुग्ध उत्पादन से। और यदि बात करें रजत क्रांति की तो इसका संबंध है अंडा या कुक्कुट उत्पादन से। नेक्स्ट है, निम्नलिखित पर्वत श्रृंखलाओं में से कौन सी हिमालय पर्वत श्रेणी में स्थित है? तो इसमें अन्नामलाई, सिरुमलाई, ये तो पहले ही अलग हो जाता है क्योंकि ये साउथ में है, तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन ए एंड बी, चोऊ तथा लोहत से, तो इसका हो जाएगा वन एंड टू। और यदि हम बात करें अन्नामलाई पर्वत श्रृंखला की तो पश्चिमी घाट में स्थित है और शिरुमलाई पर्वत श्रृंखला पूर्वी घाट में स्थित है। अन्नामलाई की हाईएस्ट पीक कौन सी है? ये है अनाईमुड्डी। कहाँ पे है? तो ये है केरल में, ये भी याद रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? रेयान यह रूपांतरित स्टार्च, रूपांतरित स्टार्च नहीं है, ये है रूपांतरित सेलुलोज, तो इसका जो ऑप्शन ए है यही सुमेलित नहीं है। स्पार्टिम क्या है? तो यह संश्लेषित मधुरक है। ऑक्सीटोसिन हार्मोन है और नियोप्रीन क्या है? विशिष्ट रबड़ है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और उनको काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। जिसमें पहला है मुदकी का युद्ध, ये कब हुआ था? तो ये हुआ था 1845 में। पोर्टोनोवा का युद्ध 1781 में हुआ था। शकरखेड़ा का युद्ध ये हुआ था 1724 में और वेदरा का युद्ध ये हुआ था 1759 में। तो इसमें सबसे पहले क्या होता है? सबसे पहले होता है शकरखेड़ा का युद्ध, इसमें हो जाएगा थ्री एंड then four Bedra का युद्ध, फिर उसके बाद आता है पोर्टोनोवा का युद्ध एंड सबसे लास्ट में आता है मुदकी का युद्ध, इसका हो जाएगा three four two one. Next है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभ्यारण्य 1974 में स्थाप 1975 में स्थापित किया गया था? तो ये हो जाएगा कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य। तो यदि बात करें कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य की तो इसकी स्थापना होती है 1975 में। किशनपुर वन्यजीव अभ्यारण्य की स्थापना होती है 1972 में और चंबल वन्यजीव अभ्यारण्य 1979 में। और बात करें यदि हम रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य की तो इसकी स्थापना होती है 1977 में। और जो कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य है इसे वन्यजीव विहार कब घोषित किया गया था? तो इसे थर्टी फर्स्ट मई 1976 को घोषित किया गया था वन्यजीव विहार। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध रूर कोयला क्षेत्र निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? तो ये है जर्मनी में। और यहीं पे रूर नदी भी प्रवाहित होती है जो कि पश्चिमी जर्मनी में प्रवाहित होती है। याद रखिएगा, पश्चिमी जर्मनी में प्रवाहित होती है। क्वेश्चन आया है आरओ में और पूछा गया है राइन नदी के बारे में, जो कि गलत है वहाँ पे, तो ये भी याद रखेंगे कहाँ प्रवाहित होती है। ये प्रवाहित होती है क्योंकि राइन नदी से बोला है कि वो उत्तर में प्रवाहित होती है, तो वो वहाँ पे गलत है, इसका मतलब क्वेश्चन रिपीट होते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? तो राष्ट्रगान का सम्मान करना, प्राकृतिक वातावरण की रक्षा और संवर्धन करना, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना, ये तीनों ही मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत आते हैं, लेकिन राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और स्थानों की रक्षा करना ये शामिल नहीं है मौलिक कर्तव्य में।
और यदि हम बात करें मौलिक कर्तव्यों की तो इन्हें स्वर्ण सिंह कमेटी की सिफारिश के द्वारा 1976 में फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा भारतीय संविधान के भाग फोर ए में आर्टिकल 51 में दस मूल कर्तव्यों को शामिल किया गया था और स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा ही आठ आठ मूल कर्तव्यों को ही शामिल करने का सुझाव दिया गया था। तो 2002 में 86 अमेंडमेंट एक्ट होता है और तब ग्यारहवां मूल कर्तव्य जोड़ा जाता है। कौन सा होता है? यह सभी माता पिता का कर्तव्य होगा कि छः से चौदह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए शिक्षा दिलाएं। और प्रेजेंट में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? ये हैं ग्यारह मौलिक कर्तव्य। यदि बात करें राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और स्थानों की रक्षा करना, ये संविधान के आर्टिकल 49 में है और ये राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में आते हैं। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है, ये भी मेडिवल हिस्ट्री से क्वेश्चन था। सुल्तान गढ़ी का मकबरा किसके द्वारा बनवाया गया था? इल्तुतमिश के द्वारा। लाल महल बनवाया गया था बलबन के द्वारा। जमात खाना मस्जिद अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा तथा अढ़ाई दिन के झोपड़े का निर्माण कराया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। जमात खां मस्जिद की बात करें तो इसका निर्माण फोर्टीन शताब्दी में अलाउद्दीन खिलजी के पुत्र खिज्र खां के द्वारा करवाया गया था और इसे ही खिलजी मस्जिद के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट को भी सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। आवासीय क्षेत्र के लिए कितनी होनी चाहिए अनुमानित ध्वनि? तो ये होनी चाहिए 55 डेसिबल। शांत क्षेत्र के लिए कितनी होनी चाहिए? 50 डेसिबल। और यदि बात करें औद्योगिक क्षेत्र की तो इसकी होनी चाहिए 70 डेसिबल तथा व्यापारिक क्षेत्र की बात करें तो ये होनी चाहिए 65 डेसिबल। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। प्रमुख ओशियन है और उनका डीपेस्ट पॉइंट है, जिसमें प्रशांत महासागर में है। प्रशांत महासागर का डीपेस्ट पॉइंट कौन सा है? मेरियाना ट्रंच है। आर्कटिक का है मोलाय गर्त और हिंद महासागर का है सुंडा ट्रंच तथा अटलांटिक ओशियन का है प्यूर्टो रिको गर्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस्पात उत्पादन से संबंधित था, यह 2022 से रिलेटेड था, यह भी करंट बेस्ड क्वेश्चन था। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकी निकेत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? यह उन स्थितियों की श्रेणी का प्रतिनिधित्व करता है जो संसाधनों के उपयोग और पारिस्थितिकी तंत्र में उसकी कार्यात्मक भूमिका को सहन कर सकती है। पहला बिल्कुल करेक्ट है। और प्रत्येक जाति का एक अलग स्थान होता है पारिस्थितिकी निकेत के संदर्भ में, ये भी सही है, तो इसके दोनों कथन सही है। पारिस्थितिकी निकेत शब्द का सबसे पहले प्रयोग ग्रीनल्स के द्वारा किया गया था 1917 में। नेक्स्ट है, कथन दिया है कि भूमध्य सागरीय जलवायु के क्षेत्रों में वर्षा शीत ऋतु में होती है। कथन बिल्कुल सही है। कारण ये है क्योंकि गर्मियों में ये क्षेत्र शुष्क स्थलीय हवाओं के प्रभाव में रहते हैं, इसलिए यहाँ पे शीत ऋतु में वर्षा होती है। बात कर रहा है भूमध्य सागरीय प्रदेशों की, तो इसका पहला कथन भी सही है, कारण भी सही है और कारण कथन की व्याख्या भी कर रहा है। कोपन के वर्गीकरण के अनुसार जो भूमध्य सागरीय जलवायु है ये थर्टी डिग्री से फोर्टी फाइव डिग्री उत्तर दक्षिण अक्षांशों के मध्य पाई जाती है और इसका नाम भूमध्य सागर के नाम पर ही भूमध्य सागरीय जलवायु पड़ा था। यहाँ पे जलवायु क्षेत्र में क्या होती है? शरद ऋतु में वर्षा होती है और गर्मियों में यह क्षेत्र शुष्क स्थलीय हवाओं के प्रभाव में रहते हैं। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। प्रमुख पहाड़ियाँ हैं और उनके राज्य हैं। तो बटेश्वर पहाड़ी कहाँ पे है? बिहार में है। बिलारी पहाड़ी कर्नाटक में है। चिन चिन पहाड़ी कहाँ पे है? ये है मणिपुर में। और धोशी पहाड़ी ये है हरियाणा में।
नेक्स्ट है 1985 में गंगा एक्शन प्लान परियोजना प्रारंभ करने का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसके जल को केवल प्रदूषित रहित करना, प्रदूषण रहित करना, ये था गंगा एक्शन प्लान का उद्देश्य। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी। शुरुआत कब होती है? 1985 में। साथ ही 1993 अप्रैल में गंगा कार्य योजना सेकंड को भी मंजूरी दी गई। इसमें गोमती, यमुना और दामोदर नदी को भी शामिल किया गया था और 1995 में अन्य नदियों को भी शामिल किया गया। साथ ही 1995 में ही राष्ट्रीय जल, राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना की भी शुरुआत होती है। नेक्स्ट बात करेंगे अलाउद्दीन खिलजी के निम्नलिखित विजयों को कालानुक्रम में व्यवस्थित करिए। ये क्वेश्चन आर ओ के आर ओ के 2021 के एग्जाम में पूछा गया है, same to same as it is ये क्वेश्चन था। तो इसमें अलाउद्दीन खिलजी के निम्नलिखित विजयों को कालक्रम में व्यवस्थित करना है। रणथंभौर अभियान इसका कब होता है? ये होता है 1301 में। गुजरात अभियान सबसे पहले होता है 1299 में। और यदि बात करें वारंगल अभियान की तो ये होता है 1310 में, और चित्तौड़ की बात करें तो ये होता है अलाउद्दीन खिलजी का अभियान 1303 में। तो इसमें सबसे पहले किसका होता है? गुजरात का, एंड then उसके बाद होता है रणथंभौर 1301 में। तो इसका हो जाएगा two one two one four two one four three two one four three मतलब option C is the right option. Next है निम्नलिखित विषयों पर विचार कीजिए तथा उन्हें क्रमानुसार जैसा कि संविधान में उल्लिखित है व्यवस्थित करना है। तो इसमें सबसे पहले संघ तथा उसके राज्य क्षेत्र का उल्लेख है भाग एक में, मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख है भाग फोर का में, तो इसका हो जाएगा भाग फोर का। नागरिक नागरिकता है भाग टू में, और नीति के राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं किसमें? भाग फोर में। तो इसके सबसे पहले आएगा इसमें संघ राज्य उसका क्षेत्र वन, नागरिकता आएगी वन थ्री एंड then आएगा फोर राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, तथा उसके बाद आएगा सबसे लास्ट में मौलिक कर्तव्य, तो इसका हो जाएगा one three four two. Next है मेक इन इंडिया कार्यक्रम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो 2014 में मेक इन इंडिया की शुरुआत होती है, बिल्कुल करेक्ट है। इसका उद्देश्य था कि भारत में कंपनियों को विनिर्माण हेतु प्रोत्साहन देना और निवेश को सुगम बनाना, तो इसका दूसरा भी सही है, इसके दोनों सही है, इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है औरंगजेब के शासन की निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और उनको कालक्रमानुसार व्यवस्थित करना है। तो देवराय की लड़ाई कब होती है? ये होती है 1659 में। और यदि बात करें बनारस के पास शाह शुजा की, बनारस के पास शुजा की पराजय कब होती है? तो ये होती है फैब 1658 में। और यदि बात करें सामूगढ़ की लड़ाई तो ये भी होती है 1658 में, लेकिन ये कब होती है? तो ये होती है मई 1658 में। तथा धर्मत की विजय ये होती है अप्रैल 1658 में। नेक्स्ट है कोविड नाइन्टीन के लिए दिया जाने वाला सिनोवैक क्या है? तो यह संपूर्ण वायरस का टीका है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा नगर इराक में सुन्नी त्रिकोण का भाग नहीं है? तो इसमें हो जाएगा बसरा, ये भाग नहीं है इराक में सुन्नी त्रिकोण का। नेक्स्ट पूछा था कि जल जीवन मिशन योजना किस वित्तीय वर्ष के केंद्रीय बजट में घोषित की गई थी?
तो इसकी शुरुआत होती है 2019-20 में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ जैव निम्नीकरण है? तो इसमें हो जाएगा जो ऊन है ये जैव निम्नीकरण पदार्थ है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए तथा उनको काल क्रमानुसार व्यवस्थित करना है, जिसमें पहला है गदर पार्टी की स्थापना कब होती है? ये होती है 1913 में। और यदि बात करें चटगांव शस्त्रागार तो ये होता है 1930 में। और बर्लिन में इंडियन इंडिपेंडेंस कमेटी की स्थापना कब होती है? तो ये होती है 1916 में। और केंद्रीय असेंबली बम कांड तो ये होता है 1929 में। तो इसका सबसे पहले क्या होगा? सबसे पहले आएगा गदर पार्टी की स्थापना एंड then independence committee, फिर उसके बाद आएगा केंद्रीय असेंबली बम कांड एंड सबसे लास्ट में आएगा चटगांव शस्त्रागार और इससे संबंधित है सूर्य सेन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? प्रमुख राज्य हैं और विधानसभा सदस्यों की संख्या पूछा है। इसमें उत्तराखंड में कितनी विधानसभा सीटें हैं? सत्तर हैं, करेक्ट है। गोवा में चालीस हैं और यूपी में कितनी है? चार सौ तीन है। लेकिन मणिपुर में सिक्सटी टू नहीं है, मणिपुर में है सिक्सटी, तो इसका ऑप्शन डी ही सही नहीं है। नेक्स्ट है, सल्फा ड्रग निम्नलिखित में से किस प्रकार की औषधि है? तो यह प्रतिजीवाणुक औषधि मतलब कि एंटीबैक्टीरियल। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी ने निर्धनता की निम्नलिखित श्रेणियों की पहचान की है, कौन सी एक है? तो इसमें आय निर्धनता तथा मानव निर्धनता दोनों। नेक्स्ट है, केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत सरकार ने डॉल्फिन डे मनाने की घोषणा की है, तो ये की है पाँच अक्टूबर को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस स्तूप में आर्य स्तंभ वाले मंच की विशेषताएं मिलती हैं? तो ये मिलती हैं अमरावती तथा नागार्जुन कोंडा दोनों में मिलती हैं। नेक्स्ट है, कथन कहता है कि आगरा और दार्जिलिंग एक ही अक्षांश पर स्थित हैं, लेकिन जनवरी में आगरा का टेम्परेचर 16 डिग्री सेल्सियस रहता है तथा दार्जिलिंग का रहता है 4 डिग्री सेल्सियस। बिल्कुल करेक्ट है ये। कारण कहता है कि ऊंचाई के साथ तापमान घटता है तथा विरल वायु के कारण मैदानी प्रदेशों की तुलना में पर्वतीय प्रदेश अधिक ठंडे रहते हैं। तो कारण भी सही है और कारण कथन की व्याख्या भी कर रहा है, तो इसलिए इसका हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित प्रकार के ऊष्मा इंजनों में से कार्बोरेटर का प्रयोग किसमें किया जाता है? तो यह किया जाता है पेट्रोल इंजन में। नेक्स्ट बताना है निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित है? तो इसमें ऑप्शन सी सही है क्योंकि रबड़ का संबंध केरल से है, बाकी गलत है। क्यों? क्योंकि जो गेहूं है, गेहूं का संबंध है यूपी से, मतलब कि गेहूं के उत्पादन में यूपी अग्रणी है, जूट के संबंध में बंगाल, पश्चिम बंगाल अग्रणी है तथा चाय के उत्पादन में असम टॉप पर है। नेक्स्ट है, संविधान की मूल संरचना की अवधारणा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किस वाद में प्रतिपादित की गई थी? तो ये की गई थी केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 में। नेक्स्ट है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उत्तर प्रदेश का पश्चिमी क्षेत्र अन्य क्षेत्रों की तुलना में अधिक विकसित है, बिल्कुल करेक्ट है। यह क्षेत्र हरित क्रांति का भी साक्षी रहा है, तो इसका दोनों सही है। और ये क्वेश्चन आरओ के एग्जाम में भी पूछा गया है PYQ में। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है, प्रमुख व्यक्ति हैं और उनसे जुड़े कार्य हैं। यदि बात करें डी के कर्वे की, तो डी के कर्वे ये सचिव थे और इन्होंने विडो रीमैरिज एसोसिएशन की स्थापना करी थी। यदि बात करें जे ई डी बेथुन की, तो इन्होंने कलकत्ता में कन्या विद्यालय की स्थापना करी थी। और ईश्वरचंद विद्यासागर ये कलकत्ता में संस्कृत कॉलेज के प्राचार्य थे तथा बी एम मालाबारी इन्होंने बाल विवाह के विरुद्ध संघर्ष की शुरुआत की थी। तो इसमें हो जाएगा two one four three, option B is the right option.
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा स्तनधारी अंडे देता है? तो बात कर रहा है कौन से मैमल्स है जो कि अंडे देता है, तो ये हो जाएगा एकिडना। और यदि बात करें हम अंडे देने वाले स्तनधारियों की तो उन्हें मोनोट्रेम्स कहा जाता है। विश्व में केवल पांच स्तनधारी ऐसे हैं जो कि अंडे देते हैं, जिनमें चार जो हैं वो एकिडना की प्रजातियां हैं तथा एक है प्लेटिपस की प्रजाति। नेक्स्ट बात करेंगे सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में किसके द्वारा परिवर्तित किया जाता है? तो ये किया जाता है फोटोवोल्टेइक कोशिकाओं के द्वारा, मतलब फोटोवोल्टेइक सेल के द्वारा। नेक्स्ट है जनसांख्यिकी लाभांश क्या है? तो यह पंद्रह से उनसठ वर्ष की कार्यशील जनसंख्या इसके अंतर्गत आती है। नेक्स्ट है काराकुम डेजर्ट के बारे में है, निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? तो बात कर रहा है यदि काराकुम डेजर्ट तो यह तुर्कमेनिस्तान प्लस कजाकिस्तान दोनों देशों में फैली है, तो इसका हो जाएगा ए एन डी, मतलब दोनों सही होंगे, कजाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान दोनों देश में है। नेक्स्ट है प्रथम अंतरिम राष्ट्रीय सरकार की घोषणा कब की गई थी? तो ये की गई थी twenty fourth of August nineteen forty six को। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से अशोक का कौन सा शिलालेख धार्मिक संश्लेषण मतलब कि समन्वय, धार्मिक समन्वय के बारे में कहता है? तो ये हो जाएगा बारहवां शिलालेख। और यदि बात करें अशोक के द्वितीय शिलालेख की तो अशोक के द्वितीय शिलालेख में चोल, पांड्य, सत्यपुत्र एवं केरल पुत्र की चर्चा के साथ मनुष्यों एवं पशुओं की चिकित्सा व्यवस्था का भी उल्लेख है। नेक्स्ट है किस उत्पाद को इको मार्क दिया जाता है? तो ये दिया जाता है उन उत्पादों को जो कि इन्वायरमेंट फ्रेंडली होते हैं, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है, ये प्रमुख केंद्र है और उनसे जुड़ा उद्योग है। तो ओसाका, ओसाका किस लिए प्रसिद्ध है? तो ये है सूती वस्त्र के लिए। कहाँ पे है ये? जापान में है, याद रखना। डेट्रॉइट, डेट्रॉइट किसके लिए है? ये मोटर वाहन मतलब कि ऑटोमोबाइल्स के लिए। क्यूबा, क्यूबा किस लिए है? तो क्यूबा है सिगार के लिए। और सेंट पीटर्सबर्ग जो कि पोत निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन पर किसी नासा के अंतरिक्ष यात्री द्वारा सर्वाधिक लंबी अंतरिक्ष यात्रा का रिकॉर्ड किसका है? तो ये है मार्क वैंड हे का। कितने दिन का? तो ये है अंतरिक्ष स्टेशन पर 355 एक दिवसीय एकल उड़ान मिशन पूरी किया था। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा सतत विकास लक्ष्य मतलब कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हेतु 2030 तक प्राप्त करने का लक्ष्य नहीं है? तो इसमें शून्य भूख भी है, गुणवत्ता परक शिक्षा भी है, लैंगिक समानता भी है, लेकिन अंतरिक्ष अनुसंधान नहीं है, तो इसलिए इसका हो जाएगा option D. S D G goals PCS exam के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। एक ही एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन डिफरेंट डिफरेंट मतलब बदल बदल के पूछे गए हैं, तो इनको आप ज़रूर से ज़रूर कंप्लीट कर लीजिएगा 2024 के लिए, क्योंकि ये हर बार देखे जाते हैं। और इसकी एक वीडियो भी मैंने करा रखा है, यदि आप लोग चाहें तो जाके देख सकते हैं, बहुत ही छोटी वीडियो है, लेकिन आप लोग चाहे तो जाके देख सकते हैं। सेवनटीन एस डी जी गोल्ड पूरे कंप्लीट करा रखे हैं। नेक्स्ट है प्रमुख बायोस्फीयर रिजर्व है और उनसे जुड़े राज्य। मानस कहाँ पे है? यह है आसाम में। सुंदरबन कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में है। और नंदा देवी, नंदा देवी, नंदा देवी उत्तर प्रदेश में नहीं है, अब है ये उत्तराखंड में। और पंचमढ़ी ये कहाँ पे है? तो ये है एमपी में। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है शेरशाह को अपनी वीरता से प्रभावित करने वाले जैता और कुंपा, जैता और कुंपा किस स्थान से संबंधित है? तो ये संबंधित है मारवाड़ से।
नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में एक जनपद एक उत्पाद योजना के आधार पर निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही नहीं बताना है? तो इसमें लकड़ी के खिलौने, ये बागपत से नहीं संबंध है, इसका संबंध है चित्रकूट से, तो इसका ऑप्शन ए ही सही नहीं है। यदि बात करें मूंज के उत्पाद से तो इसका संबंध है अमेठी से, चर्म उत्पाद मतलब कि लेदर प्रोडक्ट आगरा से संबंधित है और रेडीमेड कपड़े ये गौतम बुद्ध नगर से संबंधित हैं। और यदि बात करें बागपत की तो यहाँ से होम फर्निशिंग या फिर गुड्स से संबंधित है। नेक्स्ट है India state of forest report 2021 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य ने पिछले दो वर्षों में वन क्षेत्र में अधिकतम वृद्धि दर्ज की है? तो ये की गई है आंध्र प्रदेश में। और उसके बाद कौन है? सेकंड पर है तेलंगाना एंड थर्ड पर है उड़ीसा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित राजनीतिक दलों पर विचार कीजिए और उन्हें उनकी स्थापना के कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो इसमें सबसे पहले स्थापना होती है तेलुगु देशम पार्टी की, कब? 1982 में। बहुजन समाजवादी पार्टी की स्थापना होती है 1984 में। समाजवादी पार्टी की स्थापना होती है 1992 में और ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस की स्थापना होती है 1980 1998 में। नेक्स्ट है, बिम्स्टेक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही बताना है। नेक्स्ट है, पीएम नरेंद्र मोदी ने पांचवें बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन को 30 मार्च 2022 को संबोधित किया था और ये करंट बेस्ड था, तो इसमें पहला सही है, दूसरा गलत है। नेक्स्ट है, सत्य शोधक समाज के संस्थापक कौन थे जिनका प्राथमिक जोर सत्य की खोज पर था? तो ये थे ज्योतिबा फूले। कब की थी स्थापना? 1873 में की थी। तो डेट भी याद रखिएगा क्योंकि सीक्वेंस से भी लगाने को पूछ लेता है। दैनिक पत्रों की बात करें तो इनमें दीनबंधु तथा इनकी पुस्तक कौन है? गुलामगिरी, बहुत प्रसिद्ध है, ये भी पूछ सकता है तो याद रखिएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रमंडल खेलों से था, तो इसका मतलब है 2023 में हाल ही में जितने भी गेम्स हुए हैं वहाँ से महत्वपूर्ण है, सबसे ज़्यादा तो महत्वपूर्ण है एशियन गेम्स। नेक्स्ट है, कथन कहता है कि एक गिलास पानी में नमक का घोल समरस होता है, मतलब कि होमोजीनस होता है। कथन बिल्कुल करेक्ट है। कारण कहता है कि पूरे हिस्से में विभिन्न संगठन वाला घोल समरस होता है, तो इसका कारण गलत है, कथन सही है। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है, प्रमुख ग्रंथ हैं और उनसे जुड़े रचनाकार हैं, जिसमें पहला है रागमाला की रचना की जाती है पुंडरीक विठल के द्वारा, रस कौमुदी की रचना की थी श्रीकंठ के द्वारा, राग विबोध इनकी रचना की गई थी सोमनाथ के जी के द्वारा तथा चतुर्दंडी प्रकाशिका के रचनाकार है वेंकट रमन। नेक्स्ट है, कथन दिया है कि बीसवीं शताब्दी में निर्धनता एवं निर्धन व्यक्ति हमारी चिंता एवं कर्तव्य के विषय बने। कथन बिल्कुल सही है। कारण कहता है कि रणनीतिक रूप से यहाँ लक्ष्य भेदन क्रियाओं का अभाव था जिसके फलस्वरूप इस मुद्दे को गति मिली, तो कारण भी सही है और कारण कथन की व्याख्या भी कर रहा है। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। तो अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 29 जुलाई को। विश्व विरासत दिवस ये मनाया जाता है 18 अप्रैल को। और अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस तो ये मनाया जाता है 22 मई को। और यदि बात करें विश्व मिट्टी दिवस की, मतलब कि वर्ल्ड सॉइल डे की, तो ये मनाया जाता है fifth of September, fifth of December को।
नेक्स्ट है, म्यांमार का पेगू योमा क्षेत्र किस खनिज का प्रमुख उत्पादक है? तो ये है मिनरल ऑयल का, मतलब कि खनिज तेल का। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष पर्यावरण के लिए खतरा है? तो ये है यूकेलिप्टस। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया था? तो ये बनाया गया था सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा 1991 के द्वारा। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किसने ब्रिटिश सरकार की नाइटहुड की उपाधि को लौटा दिया था? तो ये लौटाया था रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। नेक्स्ट है, भारत में सर्वाधिक ज्वारीय शक्ति उत्पादक तटीय क्षेत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? तो यह है खंभात तट। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी की सभ्यता के किस पुरा स्थल से नाव के चित्र या मॉडल प्राप्त हुए हैं? तो ये हुए मोहनजोदड़ो तथा लोथल से। नेक्स्ट है, शिक्षा का अधिकार मौलिक अधिकारों में निम्नलिखित में किसमें शामिल किया गया है? तो ये किया गया है एट्टी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट 2002 के द्वारा शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार बनाया गया है। किस आर्टिकल के तहत है? तो यह है अंडर आर्टिकल ट्वेंटी फर्स्ट ए के तहत है। और यदि बात करें हम राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की, तो इसमें अंडर आर्टिकल 45 के तहत भी शिक्षा की बात कही गई है, जिसमें छः वर्ष राज्य सिक्स वर्ष की उम्र तक के बच्चों की देखभाल एवं शिक्षा प्रदान करने का प्रयास करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खान मंत्रालय की वार्षिक रिपोर्ट 2020-21 के अनुसार कौन से दो राज्य हैं जो भारत में लौह अयस्क के प्रमुख उत्पादक हैं? तो इसमें हो जाएगा ओडिशा तथा छत्तीसगढ़, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, प्रकाश रासायनिक धुंध में सदैव होता है, तो ये होता है ओजोन होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? लोकसभा दिया है और उनका इलेक्शन ईयर दिया है। तो सातवीं लोकसभा का चुनाव कब हुआ था? ये हुआ था 1982 में नहीं, ये हुआ था 1980 में, तो इसका ऑप्शन ए ही गलत है। यदि बात करें ग्यारहवीं की, तो ग्यारहवीं हुआ था, ये हुई थी ग्यारहवीं लोकसभा का चुनाव 1996 में, नौवीं लोकसभा का चुनाव 1989 में तथा तेरहवीं लोकसभा का चुनाव 1999 में हुआ था। नेक्स्ट है, भारत के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? सही बताना है। पहला कहता है कि भारत विश्व का छठा सबसे बड़ा देश है, ये गलत है क्योंकि भारत विश्व का सेवन नंबर का सबसे बड़ा देश है, तो पहला तो गलत हो गया। दूसरा है कि संसार का लगभग 2.4% क्षेत्र भारत के अंतर्गत आता है, दूसरा बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है, कर्क रेखा देश के बीच से गुजरती है जो अक्षांशीय विस्तार को दो बराबर भागों में बांटती है, तीसरा भी सही है। चौथा कहता है कि भारत पूरी तरह से उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में है, तो ये चौथा भी गलत है, इसका पहला और चौथा गलत है, दूसरा और तीसरा सही है, तो इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, डेंगू बुखार निम्नलिखित में से किस मच्छर के काटने से होता है? तो इसमें हो जाएगा एडीज और एशियन टाइगर मॉस्किटो, तो इसमें बी और डी दोनों होंगे। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है, प्रमुख देवता हैं और उनसे उनकी सिंबल है। तो शिव का सिंबल क्या है? यह है त्रिशूल। विष्णु जी का क्या है? चक्र है। गणेश का बात करें तो गणेश का क्या है? रस्सी या फंदा है। और रीति बात करें सरस्वती का, तो सरस्वती का है वीणा।
नेक्स्ट है, निर्धनता को एक सामाजिक समस्या माना गया है जो कि लंदन पर निर्धनता पर किए गए एक शोध सर्वेक्षण का परिणाम है। इस शोध के शोधार्थी कौन थे? तो ये थे चार्ल्स बूथ। नेक्स्ट है, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान यूपी के निम्नलिखित में से किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है? तो ये है लखीमपुर खीरी में। और 1977 में इसे राष्ट्रीय पार्क भी घोषित किया गया था। इस राष्ट्रीय उद्यान को 1988 में प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत टाइगर रिजर्व भी घोषित किया गया था। नेक्स्ट है, शनि ग्रह के वायुमंडल में निम्नलिखित में से कौन सी गैस सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है? तो ये पाई जाती है मीथेन गैस। और यदि बात करें हम शनि ग्रह की, तो शनि ग्रह के वायुमंडल में हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन और अमोनिया जैसी गैसें पाई जाती हैं और शनि ग्रह का वायुमंडल अधिकांशतः हाइड्रोजन गैस से निर्मित है। नेक्स्ट है विश्व नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को। कब से मनाया जा रहा है? तो ये मनाया जा रहा है टू थाउजेंड एटीन से। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? जिसमें पहला है दाब यानी कि प्रेशर, ये किसका मात्रक है? इसका मात्रक क्या है? तो इसका मात्रक है पास्कल। लेंस की क्षमता का मात्रक है डायोप्टर, ऊष्मा का मात्रक है जूल। और यदि बात करें रेडियो एक्टिव पदार्थ की सक्रियता का, तो इसका मात्रक क्यूरी नहीं होगा, इसका मात्रक होगा बेकुरल। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट है, कथन कहता है कि विश्व में चिली तांबे का प्रमुख उत्पादक है। कथन बिल्कुल करेक्ट है। कारण यह है कि जो उत्तरी चिली है इसका एंडीज क्षेत्र पोर्फिरी तांबे के विशालतम निक्षेप से संपन्न है, इसलिए विश्व में जो चिली है ये तांबे का प्रमुख उत्पादक है। तो इसका कथन भी सही है और कथन तो इसका कारण भी सही है और कारण कथन की व्याख्या भी कर रहा है, तो इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है नेक्स्ट है हिंदुस्तान सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक यूनियन, हिंदुस्तानी समाजवादी प्रजातंत्र के संस्थापक कौन थे? तो इसमें थे यतीन्द्र नाथ, अजय घोष और फणींद्र घोष। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए। इसकी स्थापना कब होती है? 1928 में। कहाँ होती है? तो ये होती है दिल्ली में, तो ये भी याद रखेंगे। तो दिल्ली में इसकी स्थापना होती है 1928 में। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना प्रमुख प्लांट डिजीज है और उनके कारक हैं। तो यदि बात करें हम खट्टे नासर, तो ये किसकी वजह से होता है? बैक्टीरिया की वजह से होता है। गन्ने का लाल सड़न रोग फंगस के कारण होता है। और यदि बात करें हम आलू के कृष्णकांत रोग की, तो ये ऑक्सीजन की कमी के कारण होता है। तथा गेहूं का साहू रोग ये किसके कारण होता है? ये होता है कीट के कारण, मतलब कि इंसेक्ट के कारण। और ये क्वेश्चन एग्रीकल्चर से रिलेटेड था और मैंने एग्रीकल्चर के जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो सकते हैं, महत्वपूर्ण टॉपिक हो सकते हैं, वहाँ से मैंने सभी करा दिए हैं। वहाँ से आपको हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे, तो उनको आप चाहें तो जाके देख सकते हैं। एग्रीकल्चर के दो वीडियो हैं, आप लोग चाहें तो जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट है, कथन कहता है कि लिम्नेटिक क्षेत्र में पादप प्लवक अधिकता में वृद्धि करते हैं। कथन बिल्कुल सही है। कारण यह है कि लिम्नेटिक क्षेत्र पानी का खुला क्षेत्र होता है, इसीलिए पादप प्लवक अधिकता में वृद्धि करते हैं। तो इसका कारण भी सही है और कारण कथन की व्याख्या भी कर रहा है।
नेक्स्ट है संपीड़ित प्राकृतिक गैस, बात कर रहा है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस सीएनजी, मुख्यतः किसकी बनी होती है? तो ये बनी होती है मीथेन की। नेक्स्ट है सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना प्रमुख प्रोग्राम है और उनसे जुड़े वर्ष है। तो बात कर रहा है राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन कब आया था? तो ये आया था 2005 में। और यदि बात करें सामाजिक सहायता कार्यक्रम की तो ये कब आया था? ये आया था 1995 में। और स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार कार्यक्रम कब आया था? ये आया था 1999 में। साथ ही संपूर्ण ग्राम रोजगार योजना ये भी आई थी 2001 में। तो एग्रीकल्चर से जो भी रिलेटेड वीडियो है उसमें मैंने इन योजनाओं को भी कवर किया है, आप लोग चाहें तो जाके देख सकते हैं, जो कि पीसीएस के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे क्योंकि यहाँ से हर बार क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट बताना है निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है। प्रमुख एल्यूमिनियम संयंत्र है और उनकी अवस्थिति है, जिसमें पहला है इंडियन एल्यूमिनियम कंपनी, कहाँ पे है? हीराकुंड में है, करेक्ट है। भारत एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड, बात कर रहा है बालको की, ये कहाँ पे है? कोरबा। कोरबा कहाँ पे है? छत्तीसगढ़ में है। और यदि बात करें हिंडाल्को मतलब कि हिंदुस्तान एल्यूमिनियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, ये कहाँ पे है? ये है रेणुकूट में। नेक्स्ट है मद्रास एल्यूमिनियम कंपनी, बात कर रहा है मालको की, ये चेन्नई में नहीं है, तो इसका ऑप्शन डी ही गलत है। तो यदि बात करें हम मालको की तो मालको चेन्नई में नहीं है, ये है मेट्टूर तमिलनाडु में। नेक्स्ट बात करेंगे नीचे दिए गए यौगिकों में से कौन सा एक प्राकृतिक गैस का अवयव नहीं है, तो इसमें हो जाएगा मीथेन। नेक्स्ट है सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है, प्रमुख दार्शनिक है और के, और उनके दर्शन है। ये भी एक फिक्स क्वेश्चन है क्योंकि यहाँ से एक क्वेश्चन आपको हमेशा देखने को मिलेगा। तो यदि बात करें रामानुज की तो ये कौन से दर्शन से संबंधित है? तो इनका संबंध था विशिष्ट द्वैतवाद से। रामानुज किससे संबंधित थे? विशिष्ट द्वैतवाद से। तो याद रख सकते हैं राम विशिष्ट हो गए, कैसे? राम जी विशिष्ट हो गए। यदि बात करें माधवाचार्य की तो इनका संबंध था द्वैतवाद से, तो माधव द्वैत हो गए, राम विशिष्ट हो गए, ठीक है। और यदि बात करें निम्बार्क की तो निम्बार्क का संबंध था द्वैताद्वैतवाद से, किससे? द्वैताद्वैतवाद से। और यदि बात करें वल्लभ वल्लभाचार्य की तो इनका संबंध था शुद्ध द्वैतवाद से। तो इसमें याद रख सकते हैं राम विशिष्ट हो गए और वल्लभ शुद्ध हो गए। नेक्स्ट है दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक संयुक्त लोक सेवा आयोग बनाया जा सकता है, तो यह संबंधित राज्यों के निवेदन पर संसद के द्वारा बनाया जा सकता है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसने भारत के राष्ट्रपति का पद ग्रहण करने के पूर्व उपराष्ट्रपति के पद पर कार्य नहीं किया था? तो ये हो जाएंगे नीलम संजीव रेड्डी। तो नीलम संजीव रेड्डी ने ये भारत के राष्ट्रपति का जब पद ग्रहण किया था उसके पहले ये उपराष्ट्रपति के पद पर नहीं कार्यरत थे। और ये 1967 से लेके 69 तथा 1977 में लोकसभा के स्पीकर थे। कौन? नीलम संजीव रेड्डी। राष्ट्रपति के रूप में उनका कार्यकाल तो बात करें तो 25 जुलाई 1977 से लेकर 25 जुलाई 1982 तक था। और यदि बात करें आर वेंकटरमन की तो ये 31 अगस्त 1984 से लेकर 24 जुलाई 1987 तक थे। और डॉक्टर जाकिर हुसैन ये मई 1962 से लेकर मई 1967 थे, सेवन तक थे भारत के प्रेसिडेंट। और यदि बात करें डॉक्टर शंकर दयाल की तो ये तीन सितंबर 1987 से लेकर 24 जुलाई 1992 तक ये भारत के उपराष्ट्रपति रहे हैं। कौन? शंकर दयाल शर्मा। नेक्स्ट है अगेन एसडीजी से क्वेश्चन है। इसके पहले भी एसडीजी का एक क्वेश्चन है और एसडीजी की एक सेपरेट वीडियो भी मैंने बना रखी है, यदि आप लोग चाहे तो जाके देख सकते हैं, क्योंकि एसडीजी गोल पीसीएस के लिए तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो इसमें बात करेंगे S D G ten. S D G ten किससे संबंधित है? ये संबंधित है असमानताओं में कमी से। और यदि बात करें एस डी जी थर्टीन की, तो ये संबंधित है जलवायु परिवर्तन से। किससे? जलवायु परिवर्तन से। और यदि बात करें एस डी जी फोर्टीन, तो ये संबंधित है लाइफ बिलो वाटर, मतलब कि जल के नीचे जीवन से। और यदि बात करें एस डी जी फिफ्टीन की, तो ये बात करता है भूमि पर जीवन, मतलब लाइफ और लैंड की बात करता है। नेक्स्ट है सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना प्रमुख समाचार पत्र या पत्रिका है और उनका प्रकाशन स्थान है। तो स्वदेश का प्रकाशन कहाँ से होता था? गोरखपुर से होता था। भारत बंधु का प्रकाशन कहाँ से होता था? हाथरस से। सत्यवादी का प्रकाशन आगरा से तथा शक्ति का प्रकाशन कहाँ से होता था? ये होता था अल्मोड़ा से। नेक्स्ट है एलबीएस एक वित्तीय समावेशन के लिए भारत सरकार द्वारा उठाए गए आर्थिक उपायों में से एक है। इसके परिप्रेक्ष्य में बेसिकली पूछा है एलबीएस क्या है, तो तो LBS stand for lead banking scheme, अग्रणी बैंकिंग योजना है और इसकी शुरुआत होती है 1969 में आरबीआई के द्वारा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थलरुद्ध देश है? बात कर रहा है लैंडलॉक कंट्री की, तो इसमें कौन सा? ये है बोलिविया और ये साउथ अमेरिका का है बोलिविया। नेक्स्ट है भारत में संसद के द्वारा panchayat extension to schedule areas कानून का पारित किया गया था, तो यह किया गया था 1996 में। नेक्स्ट है किस मुगल शासक ने बनारस के संस्कृत और हिंदी के महान विद्वान कवींद्र आचार्य सरस्वती को राजकीय संरक्षण प्रदान किया था? तो ये हो जाएंगे शाहजहां। नेक्स्ट है केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस झील में स्थित है? तो ये है कहाँ पहली बात तो, तो ये है मणिपुर में। तो मणिपुर में कौन सी झील है? ये है लोकटक झील। वुलर झील कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में है। कोलेरू लेक आंध्र प्रदेश में है। याद रखेंगे कोलेरू लैगून लेक नहीं है। और डल कहाँ पे है? ये भी अगेन जम्मू कश्मीर में है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी एक नदी घाटी या बेसिन क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी है? तो ये हो जाएगी महानदी। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा एक बांध यूपी में नहीं है? तो अरौरा यूपी में है, अडवा भी है, बघेलखंड भी, लेकिन बदुआ इज इन बिहार। तो बदुआ कहाँ है? ये है बिहार में। नेक्स्ट है ज्योतिबा फूले किसी से संबंधित है? तो ये संबंधित है जाति विरोधी आंदोलन से और इसी, इसी पेपर में पीछे पूछा भी गया ज्योतिबा फूले के बारे में, तो ये दो बार आ चुका है एक ही पेपर में दो बार ये क्वेश्चन। नेक्स्ट है वायु, पृथ्वी का वायुमंडल निम्नलिखित में से मुख्यतः किसके द्वारा तप्त होता है? तो ये होता है दीर्घ तरंग स्थलीय विकिरण के द्वारा। नेक्स्ट बात करेंगे सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना प्रमुख ट्रेड यूनियन है और उनसे पार्टी एफिलिएशन मतलब कि दलीय संबद्धता है।
तो यदि बात करें हम भारतीय मजदूर संघ की तो ये एफिलिएटेड है भारतीय जनता पार्टी से। यदि बात करें Indian National Trade Union Congress की तो ये संबंधित है किससे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से। और यदि बात करें यूनाइटेड ट्रेड यूनियन कांग्रेस की तो ये संबंधित है किससे? कम्युनिटी पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सवादी से। और ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन ये एफिलिएटेड है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया से। नेक्स्ट है, किस देश में प्राकृतिक आर्सेनिक प्रदूषित जल मिलता है? तो ये मिलता है बांग्लादेश में।